नमस्कार, Stock With Avi में आपका स्वागत है। सर आज आपके सामने मैं चार ऐसे स्टॉक लेके आया हूँ जिनमें कि यहाँ से बहुत तेज़ी की संभावना बन रही है और यहाँ से काफ़ी ऊपर जा सकते हैं। तो ये अलग अलग सेक्टर के स्टॉक होंगे। सबसे पहला स्टॉक होगा रेलवे सेक्टर, दूसरा स्टॉक होगा डिफेंस सेक्टर, तीसरा स्टॉक होगा आपका, दो स्टॉक होंगे आपके ग्रीन एनर्जी से। अब ग्रीन एनर्जी से मैंने दो स्टॉक चुने। एक स्टॉक ऐसा होगा जो बहुत ही चर्चित रहता है, जो आपको बड़ा बड़ा पसंद रहता है स्टॉक। मेरी नज़र में तो आपको बड़ा पसंद आएगा और हो सकता है आप पसंद करते भी हो उस स्टॉक को, तो वो अंत में बताऊंगा आपको। और एक हाँ एक ऐसी स्ट्रेटजी बताऊंगा आपको जिससे आपके दिमाग में ये ये निकल जाएगा कि हमें स्टॉक में एंट्री कहाँ करनी है और एग्जिट कहाँ करना है। तो बने रहिए बने रहिएगा वीडियो के साथ, और वो स्ट्रेटजी जो आपको अंत में मिलेगी उससे आपके बिल्कुल ये ख़त्म हो जाएगा कि स्टॉक में हमें एंट्री कौन सी जगह करनी है और एग्जिट कौन सी जगह करना है। ठीक है सर, तो चलते हैं वीडियो के साथ और सबसे पहला स्टॉक लेते हैं jupiter wagon, जो कि रेलवे क्षेत्र का स्टॉक है और बहुत ही बेहतरीन स्टॉक है। अब इसको मैंने क्यों लिया है, क्योंकि इसका चार्ट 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 जो बेसिक पैटर्न है, चार्ट के ऊपर जो पैटर्न है, इसका बड़ा अच्छा नज़र आ रहा है मुझे। और ये जो चार्ट पैटर्न है यहाँ से ये लग रहा है कि बड़ा अच्छा मूव देगा। और क्योंकि रेलवे सेक्टर में काफ़ी तेज़ी की संभावना दिख रही है, क्योंकि अभी जो मूव चलने वाला है वो रेलवे में चलने वाला है। उससे पहले देखो डिफेंस, उससे पहले ग्रीन एनर्जी मूव आया, फिर डिफेंस में मूव आया, और अब ये railwaystocks में मूव आ रहा है। हाँ एक बात और सर, अगर आपको आपको मेरे बताई हुए स्टॉक अगर आपको पसंद आते हो तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि सर आप वीडियो लाइक करते हैं तो थोड़ा मुझे भी मोटिवेशन मिलता है और मुझे भी आपके सामने नए नए स्टॉक्स लाने में अच्छा लगता है कि मैं आपके सामने नए नए स्टॉक लेके आ रहा हूँ तो आपको पसंद आ रहा है। तो आप वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा। हाँ, और, और अगर चैनल ने आप चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा प्लीज़। तो अब चलते हैं jupiter wagon की तरफ। jupiter wagon को अगर देखते हैं तो ये यहाँ से बड़ा अच्छा मूव दिखाएगा मुझे लग रहा है, क्योंकि ये देखिए इसने पहले ये जो पैटर्न यहाँ से काफ़ी ऊपर जाने के बाद इन दो जगह पे इसने सपोर्ट लिया और ये सपोर्ट लेकर फिर उसने एक चैनल बनाया था, ये देखिए आप। हाँ सर देखिए सर, उसके बाद ये स्टॉक यहाँ से मूव देने के बाद यहाँ से कितना, यहाँ से जैसे इसने ब्रेकआउट दिया 140 पर, वहाँ से इसने ब्रेक देने के बाद फिर ये एक चैनल में आया और ये इसने फिर इसको ब्रेक किया। इसको ब्रेक करने के बाद अब ये देखिए कि उस दिन जो गिरावट हुई थी भयंकर वाली, ये ये वाला जो कैंडल है, तो उस गिरावट पे भी ये केवल यहाँ इस, इसी स्टॉक इसी रेंज पे आया जहाँ से इसने ब्रेकआउट दिया था, फिर तो वहाँ से फिर ये ऊपर उठ गया। तो बड़ा ही अच्छी ये बनना है पैटर्न, इसका चार्ट पैटर्न। तो इस स्टॉक को आप जरूर नज़र में रखिएगा, jupiter wagon limited बहुत ही अच्छा स्टॉक है। अब आप सोच रहे हैं R V N L, I R F C क्यों नहीं बताया, तो वो भी अच्छे स्टॉक है, लेकिन इसका जो चार्ट पैटर्न है jupiter wagon का वो बहुत ही अच्छा नज़र आ रहा है, तो इसको आप जरूर रखिएगा अपने रडार पर। तो पहला स्टॉक मैंने बताया jupiter wagon. हाँ एक बात और है सर कि वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, क्योंकि मैं इसमें जो बातें बताऊँगा वो बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें होंगी, और वो इंपॉर्टेंट स्टॉक्स तो इंपॉर्टेंट होंगे ही, लेकिन जो आपको इसमें स्ट्रेटजी मिलेगी अंत में तो वो आपको ऐसे काम की मिलेगी जिसमें आप ये कहेंगे कि हमारे स्टॉक मार्केट की दुनिया ही बदल गई। तो आप इस स्टॉक को ज़रूर, इस स्ट्रेटजी को ज़रूर अब और हाँ सर, अब अगला स्टॉक की तरफ चलते हैं। अगला स्टॉक मैंने डिफेंस से लिया है, डिफेंस से देखते हैं स्टॉक।
अगले स्टॉक की तरफ चलते हैं। अगला स्टॉक है गार्डन रीच शिपयार्ड बिल्डिंग। तो ये शिप बिल्डिंग के साथ तीन स्टॉक हैं, Cochin shipyard, Mazagon dock shipyard और गार्डन रीच शिपयार्ड बिल्डिंग। तीनों के तीनों अच्छे स्टॉक हैं, लेकिन मैंने गार्डन रीच शिपयार्ड बिल्डिंग को चुना है क्योंकि इसको लगातार ऑर्डर मिल रहा है। कल भी इसको एक ऑर्डर मिला है, तो जो जब लगातार ऑर्डर मिल रहे हैं तो यहाँ से ये कल के दिन ये बहुत अच्छी नई तेजी के साथ आगे बढ़ेगा। और इसको जो ऑर्डर मिला है कल के दिन वो मिला है इसको, कल भी इसने एक एनएसई को बीएसई को जानकारी दी है कि कल के दिन भी इसको एक लगभग चार सौ इक्यावन करोड़ का ऑर्डर मिला है। तो लगातार ऑर्डर पे ऑर्डर मिल रहा है इस कंपनी को और ये बहुत ही यहाँ से अच्छी ऊंची ऊंची उड़ान भरने को तैयार। उसका कारण ये है कि कोची शिपयार्ड काफ़ी चल चुकी है और मझगांव डॉक शिपयार्ड भी अगर देखा जाए तो चार हज़ार के लगभग है। अब इसका पी रेशियो भी काफ़ी कम है और ये कंपनी अब यहाँ से ज़्यादा चली भी नहीं है अभी। तो इस कंपनी में जरूर आप ध्यान दीजिए, गार्डन रीच शिपयार्ड बिल्डिंग। इसी वजह से मैंने जी आर एस ई को चुना है, मझगांव डॉक को और कोची शिपयार्ड को मैंने छोड़ा है। लेकिन वो भी अच्छी स्टॉक है, अगर आपके पास हैं तो उनमें आप बने रहिए, लेकिन जी आर एस ई को आप जरूर शामिल करिएगा और इस स्टॉक को देखिएगा, नई ऊंचाई यहाँ से छुएगा। तो कौन सा स्टॉक? जी आर एस ई। ये मैं दूसरा चार्ट पैटर्न देखिए, बड़ा खूबसूरत इसका भी चार्ट पैटर्न नजर आ रहा है। और इन स्टॉकों में स्टॉप लॉस बताना मुझे तो नहीं लग रहा है कि इन स्टॉकों में आपको स्टॉप लॉस बताना चाहिए जो मैं स्टॉक बता रहा हूँ, क्योंकि स्टॉप लॉस बताने से क्या होता है कि आप अच्छे स्टॉक से निकल जाएंगे। किसी दिन अगर मार्केट अगर डाउन हुआ तो स्टॉप लॉस से आप स्टॉक से अच्छे से निकल जाएंगे। और इन स्टॉक्स में अभी मुझे लग रहा है कि आपको जब तक ये राजनाथ सिंह जी ने कहा भी है कि पचास हज़ार करोड़ के इन अपने डिफेंस को इतना इतना बड़ा किया जाएगा कि यहाँ से ये अपने ऑर्डर को विदेशों में पहुँचा सकें, एक्सपोर्ट कर सकें अपने माल को। तो ज़रूरत क्या है कि अच्छे स्टॉक आप पकड़िए, अच्छे स्टॉक बने रहिए। तो जी आर एस सी को आप जरूर ध्यान रखिए और जी आर एस सी में आप इन्वेस्ट कीजिए। चलिए तीसरा स्टॉक देखते हैं। तीसरा स्टॉक है, अगला स्टॉक है सर जे एस डब्ल्यू एनर्जी। और जे एस डब्ल्यू एनर्जी इस स्टॉक को भी देखिए, इसका भी चार्ट पैटर्न कितना खूबसूरत बनना है। तो ये चार्ट पैटर्न लगातार हाई और हाई बनाते जा रहे हैं। पहले यहाँ से इसने ब्रेकआउट किया कितने तीन सौ तिरासी से, फिर ब्रेकआउट, फिर यहाँ से, फिर अब फिर नया हाई लगाया पाँच सौ बीस का, फिर नए हाई की तरफ सात सौ सत्ताईस की तरफ, लगातार नए हाई की तरफ चलता जा रहा है। लगातार एक अगर देखा जाए तो मैं आपको इस पर ट्रेंड लाइन अगर डालूँ तो एक ट्रेंड लाइन के सपोर्ट पर सीधा बढ़ता ही जा रहा है और कहीं भी ये इधर उधर नहीं हो रहा है, सीधे एक ट्रेंड लाइन की सपोर्ट बढ़ता है। और जब ये कोई स्टॉक आपके सीधे ट्रेंड लाइन की सपोर्ट बढ़ते जाते हैं तो यहाँ से एक नई ऊंचाई प्राप्त करते हैं। यहाँ से देखिए ट्रेंड इसने बदला है और फिर यहाँ से ट्रेंड लाइन को हमने यहाँ से डालेंगे तो ये फिर देखिए ये, ये क्या खूबसूरत चार्ट पैटर्न बना रहा है, लगातार ट्रेंड लाइन बढ़ते जा रहे हैं। तो जे एस डब्ल्यू एनर्जी इस स्टॉक को शामिल करिएगा, बहुत ही बेहतरीन स्टॉक है ये भी। इस तरह मैंने आपको तीन स्टॉक बताए और अंत में आपको जो स्टॉक बताने जा रहा हूँ वो देखिए आप, वो एक छोटा स्टॉक है और अब तक आपके काफ़ी सब लोगों के रडार पर रहता है और बड़ा ही फेमस स्टॉक है सुजलॉन एनर्जी। तो इस स्टॉक को देखिए जरा, वह स्टॉक भी आपको यहाँ से अच्छे रिटर्न देने की मुझे लग रहा है कि यहाँ से अच्छे रिटर्न देगा। खूबसूरत चार्ट पैटर्न दिखाई दे रहा है। और सर हाँ, एक बात और है, मैंने सभी के सभी फंडामेंटल मजबूत स्टॉक हैं। सुजलॉन एनर्जी भी अब क्या है कि थोड़ा बहुत उसके रिजल्ट अच्छे आने लगे हैं और कंपनी फंडामेंटल मजबूत होती जा रही है पिछले एक दो सेशनों से। लेकिन उसमें क्या होता है कि छोटे स्टॉक पे यहाँ से इसका जो इसका जो क्या कहते सुजलॉन को भी रिजल्ट एक दो क्वार्टर से अच्छे आने लगे हैं उसके, और उसको ऑर्डर भी लगातार कुछ ना कुछ मिलने लगे, तो उसका चार्ट पैटर्न भी खूबसूरत बनता जा रहा है। लेकिन ये जो स्टॉक मैंने आपको बताया, तीन बहुत ही बेहतरीन स्टॉक हैं, तीनों के तीनों फंडामेंटली मजबूत स्टॉक हैं और इनको आप लंबे समय तक होल्ड कर सकते हो। लेकिन ये जो स्टॉक बताने जा रहा हूँ उसको आप, मैं सिक्सटी रुपये तक का तो आपको बता ही रहा हूँ, सिक्सटी रुपये तक का जाएगा ही, लेकिन यहाँ से काफ़ी ऊँचा भी जा सकता है वो स्टॉक। लेकिन मैं अगर आपको दूँ तो ये सिक्सटी रुपये तक आप उसको होल्ड कर सकते हैं। उसके बाद वो ऊपर कितना जाए वो आप देख सकते हैं, कहाँ से क्या ऊपर जाएगा वो मैं एक स्ट्रेटजी दूंगा। अगर वहाँ से आपका जब उससे एग्जिट करना हो तो एग्जिट कर देना, नहीं तो स्टॉक को पकड़े रहना। ठीक है, अगला स्टॉक चलते हैं सुजलॉन एनर्जी। अगला स्टॉक देखिए सर, सुजलॉन एनर्जी। अब इस स्टॉक को देखिए, ये जो स्टॉक मैंने इसलिए लिया है कि ये देखिए इस स्टॉक ने पहले ये ऊपर जाके कितना हाई लगाया, तैंतालीस रुपए का हाई लगाया, फिर ये नीचे आया, कहाँ तक आया, थर्टी फाइव रुपये के आसपास आया। उसके बाद फिर इसने हाई लगाया, ये कितना हाई लगाया, फोर्टी नाइन रुपये का। उसके बाद फिर ये नीचे आया, कितना नीचे आया, थर्टी सेवन रुपये पर। फिर ये थोड़ा सा ऊपर गया, कितना लगाया इसने, फोर्टी थ्री। उसके बाद फिर ये नीचे आया, फिर कितना लगाया, थर्टी एट। अब इस स्टॉक को देखिए कि जब लगातार तीन बार टच कर रहा है, पहली बार यहाँ बॉटम पे आया, थ्री बॉटम पैटर्न बनना है ये। इस स्टॉक को मैंने क्यों लिया कि थ्री बॉटम पैटर्न बना रहा है, और जो स्टॉक थ्री बॉटम पैटर्न बनाता है तो वो स्टॉक अब यहाँ से काफ़ी आपको यहाँ से कितनी रेंज है ये लगभग फोर्टी नाइन से, और ये रेंज दस रुपए की, तो मैं इतना ही आपको बता रहा हूँ कि फोर्टी नाइन दस रुपये आप ले लीजिए, तो आपको सिक्सटी तक का तो बता ही रहा हूँ, लेकिन सिक्सटी फाइव रुपये तक भी जा सकता है ये स्टॉक, और बहुत जल्दी जा सकता है। और इसीलिए मैंने आपको बताया कि कुछ समय के लिए आप होल्ड करिए इसको, सिक्सटी फाइव और सेवेंटी तक के ये ईजिली आपको टारगेट दिखा देंगे, लेकिन मैं आपको केवल सिक्सटी और सिक्सटी फाइव तक की टारगेट दे रहा हूँ। उसके बाद ये जहाँ जाए वो आपकी मर्जी है, जितना आप होल्ड कर पाते हैं, थोड़ा एस एल लेके आप इसको होल्ड करना, जब पाँच परसेंट का या दस परसेंट का जो भी आप गुंजाइश, देखो मार्केट में आए हो तो मार्केट कुछ ना कुछ तो देना ही पड़ेगा, बिना दिए मार्केट को सर कुछ नहीं मिलेगा। तो आप पाँच परसेंट का या दस परसेंट का जो भी आप जितनी गुंजाइश हो उतना आप इसमें एस एल रखना और एस एल के साथ इसको होल्ड करना जब आपको सत्तर रुपये का टारगेट मिल जाए। और ये मुझे लग रहा है कि सॉरी सर सत्तर नहीं, जब आपको साठ रुपये का टारगेट मिल जाए, साठ रुपये के टारगेट के बाद फिर इसमें आप एस एल लगाते ही शुरू करना और ये आपको ईजिली पैंसठ और सत्तर रुपये तक के टारगेट दिखा देगा। तो कौन सा स्टॉक बताया मैंने, सुजलॉन एनर्जी। और चलिए अब सर मैं आपको बता रहा हूं कि एक ऐसी स्ट्रेटजी जिससे कि आप इस स्टॉक में या इस या, या जो जो भी मैंने तीन स्टॉक बताए हैं इन स्टॉक को ईजिली होल्ड कर सकते हैं, वो देखते हैं जरा। और उससे पहले आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो इसको जरा लाइक जरूर कर दीजिएगा, और वो स्ट्रेटजी आपको पसंद आए तो प्लीज़ जरूर लाइक करना, मुझे मोटिवेशन मिलेगा ऐसी स्ट्रेटजी और एक आध मैं आपके पास लेके आऊँगा। तो सबसे पहले चलते हैं उसको देखते हैं जरा, देखते हैं इस स्ट्रेटजी को देखते हैं। सर मैंने एक इंडिकेटर यूज किया है सर इसमें सुपर ट्रेंड। कौन सा इंडिकेटर? Super trend indicator. इस इंडिकेटर के सहारे आप स्टॉक में बैठ सकते हैं, लगातार बैठ सकते हैं, और जहां तक ये आपको ले जाए वहां तक आप इजीली जा सकते हैं।
तो देखिए इस स्टॉक में अगर इसी में लगाते हैं, चलो सुजलॉन एनर्जी में ही लगाते हैं, थोड़ा वीडियो लंबा हो जाएगा लेकिन धैर्य से देखिएगा, आपको जरूर कुछ सीखने को मिलेगा। हमने सुपर ट्रेंड लगाया कितने, इसको कितने में टेन और थ्री, लेकिन इसको हम थोड़ा सा चेंज करेंगे टेन और थ्री को, तो वो कैसे जाएंगे। सबसे पहले तो आप अगर सुपर ट्रेंड नहीं जानते हो कैसे लगाएं, तो ये एफ एक्स लिखा है, इसमें खोलेंगे और सुपर ट्रेंड लगा देंगे। अब यहाँ पे अब देखिएगा आप सुपर ट्रेंड देखो, एक बार मैं एक बार दिखा दे रहा हूँ आपको, ये लिया और यहाँ पे डाल देंगे सर्च में सुपर ट्रेंड। क्या डालेंगे, super trend, S U P E R, ये सुपर ट्रेंड आ गया। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे सुपर ट्रेंड आ जाएगा। अब उसके बाद उसकी थोड़ी सी सेटिंग चेंज करेंगे। वो थोड़ी सेटिंग कैसे चेंज करेंगे, सुपर ट्रेंड हम क्लिक करेंगे, यहाँ सेटिंग में जाएंगे, यहाँ पे जाके और ये फैक्टर लिखेंगे टेन और थ्री, ठीक है सर, टेन और थ्री, इस फैक्टर को टेन और टू कर लेंगे। कितना कर लेंगे सर, टेन और टू। बस हमारी स्टडी तैयार हो गई। फैक्टर को हमने किया टेन और टू, और यहाँ से जाके बस अब आप देखते रहिए। अगर आप टेन और थ्री करते हैं तो ये है कि थोड़ा सा स्टॉप लॉस थोड़ा आपको नीचे मिल जाएगा, थोड़ा नीचे कट हो जाएगा। टेन और टू कर लेंगे तब भी कोई बात नहीं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, टेन और टू भी आप कर सकते हैं। अब इस स्टॉक को देखिए आप, सुपर ट्रेंड इस इंडिकेटर ने आपको कहाँ इसमें एंट्री दिलवाई, ग्यारह रुपये पे एंट्री दिलवाई सुपर ट्रेंड ने, और ये लगातार सुपर बना हुआ है, सुपर ट्रेंड में लगातार बना हुआ है और कहीं पे भी एग्जिट नहीं हुआ, कहीं पर भी देखिए आप, कहीं पर एग्जिट नहीं हुआ। अब ये एग्जिट कहाँ हुआ स्टॉक आके फोर्टी रुपये पे, तो आपको कहाँ तक लेके आया, बारह रुपये से फोर्टी रुपये तक लेके आया। कोई आपको दिक्कत आई? कोई दिक्कत नहीं आई। तो कितना ज़बरदस्त स्ट्रेटजी है ये, इससे आप कोई कुछ भी आपको यूज नहीं करना है, केवल आप एक इंडिकेटर लीजिए सुपर ट्रेंड। उसके बाद फिर देखिए अब, अब इस स्टॉक कहाँ एंट्री करा रहा है, ये आपका ये सुपर ट्रेंड यहाँ से फिर ग्रीन हो गया, जहाँ से ग्रीन रेड हो जाए वहाँ से निकल जाए, यहाँ तक ये रेड था। अब ये फिर एंट्री कहाँ करा रहा है, आपको एंट्री करा रहा है, अब ये ग्रीन होने लगा, यहाँ एंट्री इसने फोर्टी सेवन रुपये फिर आपको एंट्री करा दी, यहाँ से फिर आप एंट्री कर लीजिए और एंट्री करके बस आप इसमें आप बैठे रहिए और इस इसी के सहारे आप बैठे रहिए, जहाँ ये आपको काट दे वहाँ सुपर ट्रेंड को जहाँ कट करे वहाँ से आप निकल जाइए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और नहीं कुछ ज़्यादा इसमें सोचना, जहां आपको कट हो रहा है वहां से आप एग्जिट हो जाइए। किसी भी स्टॉक में लगा के देखिए, अब मैंने आपको तीन स्टॉक बताए, उन स्टॉक में भी लगा के दिखाता हूं आपको। देखिए सर, दूसरा स्टॉक मैंने आपको कौन सा बताया था, J S W green energy, J S W energy. अब इस स्टॉक को देखिए आप, देखिए स्टॉक को, ये देखिए कहाँ से एंट्री कराई सुपर ट्रेंड ने, यहाँ से कराई फिफ्टी नाइन रुपए के आसपास, और कहाँ तक लेके आया ये आपको, ये आपको ले आया सुपर ट्रेंड कहाँ तक लेके आया, ये लेके आया थर्ट-, थ्री थर्टी टू के आसपास। फिर देखिए फिर ये रेड हो गया, जब रेड हो गया वहाँ पे हमें एंट्री करने रहने की ज़रूरत ही नहीं है। उसके बाद फिर देखिए फिर ये स्टॉक ने एंट्री कराई आपको, ग्रीन यहाँ पे हुआ टू एट्टी पर, टू एट्टी पर एंट्री कराई इसने। फिर ये, फिर ये देखो एक जगह ये यहाँ कट हुआ है, लेकिन वहाँ से फिर तुरंत ऊपर चला गया है। ये देखिए यहाँ पे हल्का सा कट हुआ, यहाँ से तुरंत ऊपर चला गया। तो यहाँ से अगर यहाँ पे आपने एसएल रखा भी होता है इसका, तो यहाँ से वो तुरंत ऊपर चला गया ये। और यहाँ से ऊपर जाने का फिर ये देखो ये लगातार सुपर ट्रेंड चल रहा है। अगर यहाँ पे कहीं गिर भी रहा है तो केवल सुपर ट्रेंड की रेखा पे ही गिर रहा है, उसी लाइन पे ही गिर रहा है, टच कर रहा है, वहाँ से फिर ऊपर जा रहा है। तो वीकली चार्ट है और टेन टू का सुपर ट्रेंड है। और देखिए आप क्या चलता चला जा रहा है, चलता चला जा रहा है स्टॉक। तो ये स्ट्रेटजी आप अब देखो एक और स्टॉक दिखाता हूँ जो मैंने तीसरा स्टॉक बताया R V N L. R V N L नहीं सर, मैंने कौन सा जे डब्ल्यू एल स्टॉक बताया था उसको भी देखते हैं सर। आप आप Rvnl भी देख लीजिए, Irfc भी देख लीजिए, या जो भी स्टॉक हो आपके पास कोई भी देख लीजिए। बशर्ते एक चीज़ ध्यान रखना कि वही स्टॉक देखना जो कि निफ्टी 500 में आते हो। उसका कारण ये होता है कि जो निफ्टी 500 में स्टॉक आएंगे तो उनको आपको टेंशन नहीं होगी, बाई चांस नीचे भी अगर वो हो गए तो आपको उसमें एवरेज कर सकते हो और कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन जो निफ्टी 500 से अगर आप बाहर निकलोगे और कोई भी एनी पेनी स्टॉक मत यूज करना, जैसे आपको कोई पसंद आता हो पाँच रुपये का, दस रुपये का, उस स्टॉक पर ये स्ट्रेटजी अप्लाई नहीं करना। और अगर उस स्टॉक पे काम तो कर सकती है, लेकिन उस स्टॉक को आप अगर लोगे तो क्या होता है कि उसमें आपको दिक्कत हो जाएगी। दिक्कत अगर वो नीचे चला गया कोई स्टॉक तो फिर वो सालों साल ऊपर नहीं आएगा। तो इसलिए स्टॉक कौन से लें, निफ्टी 500 में शामिल, और ऐसे स्टॉक लो जिन जो कि बुलिश पैटर्न में चल रहे हों। तो अब इस स्टॉक को देखिए, ये क्या है कि अब जे डब्ल्यू एल स्टॉक देखिए आप, ये जे डब्ल्यू एल स्टॉक है। अभी मैंने दो ये हॉरिजॉन्टल लाइन डाली थी, इनको मैं हटा दे रहा हूँ। ये देखिए आप, अब इस स्टॉक को भी देखिए आप, जे डब्ल्यू एल को। ये स्टॉक देखिए, यहाँ से आपने एंट्री करी इसमें और कहाँ तक ले गया जी, एक सौ पंद्रह रुपये एंट्री करी, आपको कहाँ तक लेके आया, ये दो सौ निन्यानवे तक लेके आया। फिर आपने ये ग्रीन हुआ, फिर आपने एंट्री की कहाँ पे की, थ्री तीन सौ पैंसठ पे एंट्री की, और तीन सौ पैंसठ से ये लगातार सुपर ट्रेंड बना हुआ है। तो केवल एक स्ट्रेटजी, मतलब केवल एक इंडिकेटर, और देखिए आप कहाँ से कहाँ तक चल रहा है। तो अगर आपको सारे स्टॉक और स्ट्रेटजी मेरी पसंद आई हो और अप्लाई जरूर करके देखना सर, आपने किसी भी स्टॉक में अप्लाई करके देखना, सुपर ट्रेंड टेन और टू इसका यूज करके देखना, और कहाँ आपको एंट्री लेनी है, जहाँ ग्रीन हो जाए वहाँ आपको एंट्री लेनी है। थोड़ा ग्रीन यहाँ पे हो रहा है, हल्का सा ऊपर एंट्री ले लो, जहाँ से ग्रीन होने के बाद बस ग्रीन है तो आप एंट्री ले लो, आप बेधड़क एंट्री लो, और जहाँ पे ये रेड हो वहाँ से आप निकल जाइए। तो बहुत अच्छा काम करता है सर सुपर ट्रेंड इंडिकेटर, टेन और टू का प्रयोग करिए, बहुत ही अच्छा काम करता है। और इसमें बने रहिए आप स्टॉक के साथ जब तक कि वो सुपर ट्रेंड रेड नहीं हो रहा है। जब आप निकलोगे तो वो रेड हो जाएगा। थोड़ा बहुत ये है कि जितना अब आपका एक ऊपर तक नहीं मिल पाया तो वो तो कोई नहीं ले पाता है। हाई और टॉप और बॉटम, न तो टॉप और बॉटम मार्केट में कोई भी कितने भी एक से एक अच्छा एनालिस्ट हो या कोई भी चार्ट का कोई भी ज्ञाता जरूर, लेकिन वो टॉप और बॉटम कभी नहीं ले पाता है। थोड़ा बहुत नीचे गिरेगा तब आप उसमें एग्जिट हो जाओगे सुपर ट्रेंड में से, और थोड़ा बॉटम पे मिलेगा, बॉटम पे से थोड़ा ऊपर मिलेगा आपको पाँच दस परसेंट, लेकिन मिलेगा जरूर सुपर ट्रेंड इस इंडिकेटर का प्रयोग करके।
ठीक है सर, अगर आपको बताई हुई मेरी स्टडी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ऐसे ही स्टॉक में लेके आता रहूँगा, ऐसी स्टडी लेके आता रहूँगा, इस वजह से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।